दोस्तु इस वीडियो में हम पूछांगे जीके का पांच बड़े ही मैदार सवाल जो आपके जीवन बनाने में हर दम हर वक्त कामा करेगी तो चलिए इस कमाल के वीडियो को अभी हमारी सी वक्त सुरू करते हैं आच्छा जनकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों कि अच्छा जनकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों इसका सही अंसर है 20 का दूध पाने से जो है हड़ी मजबूत रहता है मांस मजबूत रहता है तो बुरहापे तक आदमी खुब आसानी से जी पाता है जो लोग दूध नहीं पीते है 20 का उनको जो है हड़ी कमजूर हो जाती है मांस म मजबूत नहीं रहता है तो गजन हो जाती है बुठापे में सवाल नमबर दू मुर्गा का मीट कि इसको खाना चाहिए दोस्तों नहीं चांते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू की जगा आच्छा सेहत बनाने के लिए दोस्तों कि आच्छा सेहत हमेशा बनते रहे दोस्तों कि दोस्तों इसका सही अंसर है गठिया वाले रोगियों को मुर्गा का मीट चिकन खाना चाहिए क्योंकि गराम होता है तो भूटनों में कोई परकार की दिक नहीं आती है दोस्तों इसलिए दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुर्गा का चिकन मटन है हम लोगों को दुस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर की जह आ आछा जनकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों कि अच्छा जनकारी मीलती रहे दोस्तो इसका साई अंसर है शरीर में तागद बनता है नाया खून बनता है अतरियों की जितना रेशा रहता है वो नाया त्यार होती है इसलिए राजमा की सब्जी जरूर खाना चाहिए दोस्तो राजमा की सब्जी खाने से बहुत फायदेमंद होती है सवाल नमबर चार ज्यादा अम्रूद खाने से क्या होता है हम लोगों को सरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिगा आच्छा जनकारी हमेशा पाने करें हैं कि दूस्तों इसका सधी अंसर है सर्दी युकाम होता है और लीबर में सुजन होती है इसलिए दोस्तों क्या करना चाहिए कि ऑमरूद ज्यादा नहीं खाना चाहिए पेट में बहुत तकलिफे बढ़ जाती है इस लिए अम्रूद का सेवन कम करना चाहिए सवाल नमर पांच अंडा किस को नहीं खाना चाहिए ज्यादा दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर गीजेगा अच्छा जनकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों कि अच्छा जनकारी आप तक ड सेवन नहीं करना चाहिए नहीं तो फीड मार सकता है थैंकि दोस्तों बने रहे मस्तर हैं खुद धाल रहें